अब सवाल है कि वो एक वर्ग, एक वर्ग विशेष में, या आप ज्यादा से ज्यादा संप्रदाय कह सकते हैं, कौम नहीं, संप्रदाय कह सकते हैं, उस संप्रदाय में ये समस्या क्यों? मैंने आपको पहले ही बताया, मैं पहले बहुत, पहले बहुत बोल चुका हूं। आम आदमी बेचारा तो अपनी रोजी रोटी चाहता है, वो तो अपने बच्चों को पालने में लगा हुआ है। मैंने इसी तरह की कॉन्क्लेव में एक बार कहा कि किसी ने मुझसे कहा कि आप मदरसों की, मैंने अभी पहले कहा था आपसे कि छह सात साल की उम्र में, ध्यान करिए जरा, जिस जब, जब डायरेक्टिव प्रिंसिपल से निकाल के राइट टू एजुकेशन को फंडामेंटल राइट बनाया गया, तो मैं जान सकता हूं यहां सब पढ़े लिखे लोग बैठे हुए हैं, भारत में एक ही संगठन था जिसने उसका ऑफिशियली विरोध किया। क्या बताएंगे कौन था वो?
प्लीज एनलाइटन अस।
बताइए। अब मतलब हमें पता होना चाहिए, एक ही संगठन था पूरे देश में जिसने विरोध किया कुल के, वो था मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड। और दूसरी तरफ आप देखिए, अगर रिलीजन को, को देखिए तो वहां पे इल्म का हासिल करना फर्ज बताया गया है। तो मैंने बहुत सोचा कि ये लोग मुखालफत क्यों कर रहे हैं, तो फिर मैंने फिगर आउट किया कि इनकी मुखालफत का कारण ये है कि अगर फ्री बगैर फीस दिए शिक्षा अगर उत्तर प्रदेश, पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार, उड़ीसा, बंगाल में भी उपलब्ध हो जाएगी, तो इनका जो कैचमेंट एरिया है जहां से ये पांच पांच और छह छह साल के बच्चों को लेके आते हैं, वो कैचमेंट एरिया ड्राई हो जाएगा।
इसको एक दूसरे तरीके से सर आपसे मैं समझना चाहता हूं, क्योंकि ये बड़ा मौलिक प्रश्न है। लोग ये जानना चाहते हैं कि आरिफ सर जो कहते हैं वो बड़ा अपीलिंग होता है, सीधे समझ में आता है, देश हित में है। लेकिन अगर कभी, जैसे मैं जब आपसे बात करने की तैयारी कर रहा था, मैंने कई लोगों से डिस्कस की चीजें, उन्होंने कहा कि आप एक बात पूछिए, आरिफ साहब से कि अगर आरिफ साहब को और असदुद्दीन ओवैसी जी को किसी एक मुस्लिम बहुल इलाके से चुनाव लड़ा दिया जाए तो कौन जीतेगा? आरिफ साहब को क्या लगता है?
मुझे नहीं पता कि कौन जीतेगा, लेकिन मैं ये कह सकता हूं कि मैं जिस क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करता रहा हूं उसमें आ, वो उन क्षेत्रों में गिनती होती है जहां मुस्लिम वोट बहुत ज्यादा है। और उन्नीस सौ छियासी, आप तो शायद यंग हैं, हेमंत जी को याद होगा, उन्नीस सौ छियासी में आ, नाम नहीं लूंगा इससे क्या वो जिंदा नहीं है, लेकिन बड़े लीडर थे, उन्होंने कहा कि आरिफ मोहम्मद खान अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी में घुस नहीं सकते।
और इलेक्शन जब हो गया और मैं जीत के आ गया तो उन्होंने कहा यहाँ असल में इन्होंने काम बहुत किया है। दोनों चीजें अखबारों में छपी हुई हैं, मैं नहीं कह रहा हूं, दोनों अखबारों में छपी हुई। तो ये सब, लेकिन फिर भी मैं आपकी बात से जो असल आपका मतलब है, जो भावना है प्रश्न की, मैं उससे बड़ी हद तक सहमत हूं, क्योंकि जब तक आप लोगों के अंदर विवेक पैदा नहीं करते, विच्छेद पैदा नहीं करते कि वो सही और गलत में तमीज, वो केवल शिक्षा के माध्यम से आ सकता है। और हमने शिक्षा के ऊपर हमने, हमें मानना चाहिए, स्वीकार करना चाहिए कि हमने ध्या-, हमारा ध्यान जो होना चाहिए था वो नहीं रहा है। तो वहां तक आप उसको, अम, आप उसको गलतफहमी में मुब्तला कर सकते हैं। और शायद मैं अपने क्षेत्र में, चूंकि मेरा बहुत ताल्लुक था और मैं लगातार मतलब उनको बताता था, शायद इसलिए वो भ्रमित नहीं हुए, क्योंकि वो लोग जो 1986 में जिन लोगों के खिलाफ मैंने स्टैंड लिया था, वो जगह लखनऊ कुल 120 किलोमीटर है मेरे चुनाव क्षेत्र से, जहां से मैं लड़ता था। 200 से ज्यादा लोग एक महीने से ज्यादा मेरे क्षेत्र में रहे थे, लेकिन वहां कामयाब शायद इसलिए नहीं हो पाए, भ्रमित करने में कामयाब इसलिए नहीं हो पाए कि हमने ये कोशिश करी कि हम उन तक पूरी बात पहुंचा दें, लेकिन उसमें मेरी ताकत की बात नहीं है। बात सिर्फ इतनी है कि अगर लोगों को आप, आप इन्फॉर्म डिसीजन लेने के लिए, सही डिसीजन लेने के लिए उनको सारी बात का पता होना चाहिए। और मैं नाम नहीं लेता हूं किसी लीडर का, लेकिन अभी आपने कहा तो मुझे याद आ गया, 10 साल पहले, 10-11 साल पहले की बात होगी, मैं हैदराबाद, मैं नाम नहीं ले रहा हूं, हैदराबाद, हैदराबाद कह रहा हूं, मैं नाम नहीं लेता किसी का भी। हैदराबाद में मैं था तो किसी ने मुझसे कहा कि आरिफ भाई, हैदराबाद में ऐसे लोग हैं जो ये भी नहीं मानते कि पाकिस्तान के दो टुकड़े हो गए हैं और बांग्लादेश बन गया। मैं कहा ये मत बताओ यार कि हैदराबाद कैपिटल है, यहाँ पे ऐसे लोग। उनका मेरे साथ अभी चलिए, मैं लेके चलता हूँ। और बोले एक ही बात कहेंगे वो जब आप उन्हें बताएंगे कि बांग्लादेश।